तो क्या अब हम इस शेप के लिए भी यही बात कर सकते हैं Inner Radius R1 है, Outer Radius R2 है और यह एक Hollow Sphere है तो अभी यहां अगर हम कोई Differential Register लेंगे यह हमारा एक Differential Register है जो DR Thickness का है मैं पूछू कितने area के Molecule Heat Travel करा रहे हैं, फिलहाल वो होगा Inner Surface, that is 4π R² तो इसका जो DR होगा, वो होगा इसकी Length, that is DR जहां Heat Travel करना है, Thermal Conductivity दी होगी और कितने area के Molecule, 4π R² यह हमारा DR आ गया, तो यह Effective Resistance R लाने के लिए हमें इसी DR का Integration करना चाहिए यह तो और आसान है, अच्छी बात यह है कि सारा discussion R में ही है हमने कोई नया variable introduce नहीं कराया है Limit R1 से R2 हो जाएगी Integration करके, minus 1 by R आएगा यह R की Effective Value आजाएगी अगर हमें Inner Layer का Temperature और Outer Layer का Temperature पता है तो हम Heat Flow की बात कर सकते हैं झाले का यह हुआएगी